ओम नमस्टिवा हरहर महादेव नमस्कार दोस्तों सभी का स्वागत है सनातन सार यूटूब चेनल पर दोस्तों सावन सिवरात्री के दिन वर्त उपवास एवम जाप का विशेश महत्व है ऐसा कहा जाता है कि ऐसा इस से जब करने से भोले नात बहुत जल्द परसन हो जाते हैं यदि आप सावन सिवरात्री का वर्त रखने की सोच रहे हैं तो आपको उससे पहले इस वीडियों में बताएगे उपायों को जरूर जान लेना चाहिए इन उपायों को अपनाने से भोले नात की विशेश करपा प्राप्त होती है और इन उपायों से जीवन में आने वाले सबी कश्टों का निवारन हो जाता है तो दोस्तों उपाई जानने से पहले चेनल पर नहीं है तो चेनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट में हर हर महादेव अवस्थ से लिखें दोस्तों सावन की शिवरात्री के दिन धन पराप्ती के लिए करने वाला उपाई शिवजी को दूद दही सकर सहद और घी से अविशेक करें, एक एक करके ही चीज़ें रपित करें, सबी चीजों को एक साथ ना मिलाएं सारी चीज़ें रपित करने के बाद जल रपित करें, और ओम पारवती पतिये नमह मंतर का जाप करें अंतमे धन प्राप्ती के लिए बगवान भोले नाथ से प्रार्थना करें आपकी मनो कामना अवस्य ही पुरुन होगी संतान प्राप्ती के लिए सिवलिंग पर सुद घी चड़ाएं उसके बाद जलर पित करें भोले नाथ का समरण करते हुए द्यान करते हुए संतान दारन करके ही भोले नात की पूजा करें शिवलिंग पर 108 बेल पत्तर चड़ाएं बेल पत्तर चड़ाते समय ओम नमय शिवाय मंतर का ज्याप करते रहें उसके बाद शिग्र विवाह के लिए भगवान भोले नात से प्रार्थना करें आपका जल्द से जल्द विवा होगा दोस्तों सुकी विवाहिक जीवन के लिए पती पत्नी एक साथ शिवलिंग पर जल अर्पित करें जल चड़ाते समय ओम नमय शिवाय मंतर का ज्याप करें शिवलिंग पर गुलाब की पंखुडियां चड़ाएं उसके बाद सुकद विवाहिक जीवन की भगवान भोले नाथ से कामना करें प्रार्थना करें भगवान भोले नाथ अती शिगर आपकी प्रार्थना स्विकार करेंगे दोस्तों रोग या बिमारी के लिए स्वास्ते को सही करने के लिए सावन शिवरात्री के दिन भगवान शिव को इतर चड़ाएं इसके बाद भगवान शिव को जल अर्पित करें इतर चड़ाते समय हर हर महादेव कहते रहें और नमस शिवाय मंतर का जाप करते रहें अच्छे स्वास्ते और लंबी आयू के लिए भगवान भोले नाथ से प्रार्थना करें आपकी प्रार्थना अवस्चे ही भगवान भोले नाथ पुरुन करेंगे। भगवान की मासिक शिवरात्री के दिन किये जाने वाले चमतकारी उपाए। ओम नमस्तिवा हर हर महादेव।